आपसे रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आपको हर नई शोबिज़ अपडेट बआसानी मिलती रहे। Humayun Saeed पाकिस्तानी शोबिज़ के सीनियर अदाकार हैं और किसी तारुफ के मोहताज नहीं। उनकी फ़िल्मों और ड्रामों में अदाकारी को लोग बहुत पसंद करते हैं। उन्होंने बेहिसाब ड्रामों में अदाकारी के जौहर दिखाए और बहुत सी फ़िल्मों में भी अदाकारी के ज़रिए लोगों के दिल जीत लिए। लेकिन ड्रामा सीरियल मेरे पास तुम हो में Humayun Saeed की अदाकारी ने लोगों को रुला दिया और लोग उनकी अदाकारी को मानने पर मजबूर हो गए। कई लोगों ने तो ये भी कह दिया कि Humayun Saeed का अदाकारी में कोई भी मुकाबला नहीं कर सकता। Humayun Saeed के एक भाई, जो उनके सबसे छोटे और लाडले भाई हैं, वो भी अदाकार हैं और उनका नाम है Salman Saeed. Salman Saeed भी फ़िल्मों और ड्रामों और थिएटर में काम करते हैं। वो भी बिल्कुल Humayun Saeed की तरह की अदाकारी करते हैं कि हकीकत का गुमान होने लगता है। Humayun Saeed के भाई Salman Saeed का अदाकारी का स्टाइल और बोलने का स्टाइल बिल्कुल अपने भाई जैसा है। उनको देखकर कोई भी साफ पहचान सकता है कि ये Humayun Saeed के भाई हैं, क्योंकि उनकी बॉडी लैंग्वेज बिल्कुल अपने भाई जैसी है। Salman Saeed चूँकि Humayun Saeed के छोटे और लाडले भाई हैं, इसलिए Salman Saeed की शादी Humayun Saeed के घर की आखिरी शादी है। इसीलिए सब ने ही अपने सारे अरमान इस शादी पर पूरे किए और सलमान की शादी धूमधाम से की गई। सलमान ने अपने कैरियर का आगाज़ तुमसे मिलकर ड्रामा सीरियल से किया। इसमें उन्होंने हीरो के तौर पर काम किया। इस ड्रामा सीरियल में Salman Saeed की अदाकारी को बहुत पसंद किया गया और उसके बाद वो ड्रामों पर ड्रामे करते गए और शोहरत हासिल करते गए। आजकल सोशल मीडिया पर Salman Saeed की शादी के चर्चे हैं और उनकी दुल्हन की खूबसूरती के चर्चे हैं। उसके बाद दुल्हन की माँ की खूबसूरती देखकर सब दंग रह गए कि इतनी जवान और हसीन कि सब ने कह दिया कि Salman Saeed की सास तो बहुत यंग हैं। और अब जब तस्वीर में दुल्हन की बहन दिखाई दी तो लोगों ने उनको दुल्हन की जुड़वा कह दिया। आप देख सकते हैं इन तस्वीर में कि दुल्हन की बहन तो बिल्कुल दुल्हन जैसी दिखाई देती हैं, वो भी बहुत खूबसूरत और बहुत गोर्जस हैं। दुल्हन और उनकी बहन में इतनी मुशाबहत पाई जाती है कि एक को देखकर कोई भी धोखा खा सकता है कि ये एक ही हैं। Salman Saeed की दुल्हन और सास की तरह उनकी साली भी बहुत हसीन हैं और वो भी सोशल मीडिया पर छा चुकी हैं। आपको Salman Saeed और उनके इन लॉज कैसे लगे और क्या आप Salman Saeed के ड्रामास देखते हैं और अगर देखते हैं तो आपको उनकी अदाकारी उनमें कैसी लगती है? अपनी कीमती राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा और वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। शुक्रिया।